हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका बेयर, आप सबका स्वागत करता हूं मेरे चैनल में जिसका नाम है इन्फो बेयर। दोस्तों पहली चीज़ तो ये है कि देखिए यहाँ पे हम लोग जो है इंफॉर्मेशन देते हैं, ठीक है। यहाँ पे ना हम लोग कुछ चीज़ बेचते हैं, ना कोई हम लोग क्या बोलते हैं उसे व्हाट्सएप ग्रुप बनाते हैं, ना कोई टेलीग्राम ग्रुप है, ना कुछ वेबिनार होता है, ठीक है। यहाँ पे पेड़ कुछ भी नहीं है, आपको किसी भी चीज़ के पैसे किसी को नहीं देने हैं। अगर कोई भी आपके पास इन्फो बेयर नाम से कुछ पैसे ले रहा है या ग्रुप बना रहा है तो उसे आप ज्वाइन ना करें। यहाँ पे इन्फो बेयर का कुछ भी नहीं है, यहाँ पे सिर्फ एक एजुकेशन चैनल है, इंफॉर्मेशन चैनल है। हम लोग सिर्फ अपना ओपिनियन यहाँ पे रखते हैं। आप हमारे ओपिनियन से डिफर ओपिनियन रख सकते हो, डेफिनेटली आपका स्टडी अलग हो सकता है, हमारा स्टडी अलग हो सकता है। जैसे हर एक एनालाइजर का स्टडी अलग होता है, उसी तरह से आपका और हमारा स्टडी भी अलग हो सकता है, ठीक है। तो आज का जिस वीडियो के बारे में, जिस आ, शेयर के बारे में, जिस स्टॉक के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं वो है Bajaj Finance लिमिटेड। एक वीडियो मैं ऑलरेडी इसके ऊपर बना चुका हूं कुछ दिन पहले, फिर एक बार मैं वीडियो बना रहा हूं क्योंकि हालत और सिचुएशन अभी Bajaj Finance में थोड़ी सी बदल चुकी है। ये शेयर एक टाइम पे मेरा मनपसंद शेयर हुआ करता था, आज भी है, कोई डाउट नहीं है उसमें, आज भी है। जब ये शेयर चार हज़ार के आसपास, चार साढ़े चार हज़ार के पास ट्रेड किया करता था, तभी उतनी हिम्मत नहीं होती थी इतना बड़े शेयर खरीदने की। बट शेयर का जो रिस्पॉन्स था, जो फंडामेंटल स्टेबिलिटी थी, वो आज भी उसी तरह से मेंटेन्ड है। और यहाँ पे एक अपॉर्चुनिटी बन रही है कि आप इस बड़े कंपनी में देखिए, पहली बात तो ये एक मार्केट लीडर है, ठीक है। ये एनबीएफसी का मार्केट लीडर है, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल सेक्टर का ये मार्केट लीडर है। काफ़ी सारे इसमें जो ज़ीरो ईएमआई की स्कीम है या फिर और काफ़ी सारे स्कीम्स है जहाँ पे अभी तक आसपास कोई भी बड़ी कंपनी नहीं है इसके साथ कंपेयर करने के लिए आपको, या फिर इसे कंपटीशन करने के लिए बहुत अच्छी तरह से मार्केट को इस कंपनी ने कवर करके रखा हुआ है। इस सिचुएशन में इम्पैक्ट हर एक कंपनी को होगा, उसी तरह से बजाज को भी इम्पैक्ट हुआ। काफ़ी सारे बजाज की शेयर की जो प्राइस है वो नीचे गिरी। गिरते हुए हम सब ने, शायद आपने भी खरीदा होगा, मैंने भी खरीदा। मैंने खरीदना शुरू किया था जब ये शेयर चार हज़ार का तीन हज़ार के आसपास आया था, दो हज़ार नौ सौ में मैंने पहला शेयर खरीदा था। और उसके बाद में मैंने ई एम आई या एस आई पी आप बोल सकते हो, उसको करते करते मैं जैसे शेयर गिरता गया मैं शेयर खरीदता गया। तो आज मेरे पास अप्रॉक्स एक दस पंद्रह शेयर्स है Bajaj Finance के। एवरेज मेरा दो हज़ार के आसपास, दो हज़ार दो सौ के आसपास कुछ है। तो एक अच्छी कंपनी एक सस्ते रेट में मैंने खरीद के रखी हुई है और फंडामेंटली कंपनी बहुत ही स्ट्रांग है। और एक लॉन्ग टर्म के लिए ये कंपनी आ, किस तरह से एक बेनिफिट हो सकता है, मैं क्यों बोल रहा हूँ इसको लॉन्ग टर्म के लिए खरा सोना है, उसके बारे में मैं आज बात करेंगे, हम लोग मिलके बात करेंगे इसके ऊपर, हर एक चीज़ बताऊंगा। स्टार्ट करते हैं पिछले कुछ बातों से। अगर आपको याद होगा एचएसबीसी ने और, और एक कंपनी है, उन्होंने एक टारगेट दिया था तीन हज़ार सात सौ, तीन हज़ार आठ सौ के आसपास का, मतलब सत्तर टू पचहत्तर के परसेंट की हाइक के ऊपर के टारगेट ऑलरेडी एनालाइजर कंपनी इसके ऊपर दे चुकी है। मतलब डेफिनेटली कंपनी में दम है, कंपनी बढ़ने वाली है। बट मैं शॉर्ट टर्म क्यों नहीं बोल रहा हूँ, मैं लॉन्ग टर्म क्यों बोल रहा हूँ, ये बहुत बड़ा सीन है। क्योंकि लोगों को देखिए क्या होता है, मुझे भी शॉर्ट टर्म में पैसा कमाना बहुत अच्छा लगता है कि भाई थोड़ा बढ़ेगा कम टाइम में, महीने छः महीने साल भर में, तो भाई पैसा निकाल के किसी और में डाल दूंगा, मल्टीप्लाई कंपाउंडिंग जिसे हम लोग बोलते हैं। पर यहाँ पे मैं क्यों बोल रहा हूँ कि एक लॉन्ग टर्म के लिए, सिर्फ लॉन्ग टर्म के लिए ये शेयर जो है बहुत बढ़िया साबित होगा। हर एक डिटेल के बारे में मैं आपको बताऊंगा, हर एक छोटी छोटी चीज़ के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे स्टेप बाय स्टेप। तो पहले हम लोग कंपनी के बारे में जान लेते हैं, कंपनी है क्या। देखिए Bajaj Finance लिमिटेड को अगर आप गूगल करोगे पहली बात तो आपको कुछ मिलेगा नहीं, आपको मिलेगा बजाज फिनसर्व। ठीक है, ये कंपनी या इसकी कोई वेबसाइट नहीं है, इसके ये किसी के बजाज फिनसर्व के अंडर आती है कंपनी बोल सकते हो। पेरेंट कंपनी जो है बजाज फिनसर्व लिमिटेड है। ये कंपनी बेसिकली फाइनेंसिंग जो होता है, पर्सनल फाइनेंसिंग या फिर मीडियम टर्म कंपनीज जो होती हैं, छोटी मोटी कंपनीज होती है, एम एस एम ई जिसे हम लोग बोलते हैं, तो उनको फाइनेंस करती है। और जो मेन कंपनी है बजाज फिनसर्व, ये इंश्योरेंस में है। तो आ, पूरा जो है एनबीएफसी टाइप का जो भी आता है, एसेट मैनेजमेंट हो गया आपका, लेंडिंग हो गया आपका, वेल्थ मैनेजमेंट हो गया, इंश्योरेंस हो गया, तो फिनसर्व पूरा जो है वो कवर कर लेती है। इसी के इसी को लेके ये अगर चारों पांचों प्रोडक्ट कवर कर रही है और इस सबसे लेकर के मार्केट में अगर आप देखोगे तो ये जायंट बन के खड़ा हुआ आज कंपनी है, बहुत ही अच्छे लेवल पे, फाइनेंशियली बहुत ही स्ट्रांग। मैं आपको और एक चीज़ यहाँ पे बताऊंगा फंडामेंटल्स के बारे में, जो जानना आपको बहुत ज़रूरी है, जो मैं हमेशा अपने व्यूअर्स को सजेस्ट करता हूँ कि कंपनी के फंडामेंटल्स ज़रूर देखें। मार्केट कैपिटल अगर आप देखोगे तो अप्रॉक्स एक लाख बीस हज़ार का करोड़ का मार्केट कैपिटल, एक लाख बीस हज़ार करोड़ बहुत बड़ा मार्केट कैपिटल हो जाता है। पी मैं हमेशा सजेस्ट करता हूँ दोस्त, अगर कोई शेयर आपको बाय करना है तो पी देखिए आप बीस हो या बीस से कम हो या बीस के नियर बाय हो, ट्वेंटी फाइव का इसका पी है, ट्वेंटी फोर का माफ़ कीजिएगा, ट्वेंटी फोर का इसका पी है। तो यहाँ पे आज भी मैं वही सजेस्ट कर रहा हूँ, यही ठीक है, इस कंपनी के लिए आप कर सकते हो, लेकिन अगर थोड़ा वेट कर लोगे तो ये ट्वेंटी टू, ट्वेंटी वन के आसपास ये पी शायद आने वाले एक महीने में आ सकता है, क्योंकि लॉकडाउन जो है ऑलरेडी बढ़ चुका है एक महीने के लिए, मतलब कंपनी का बिजनेस है एक महीना और नहीं चलने वाला है। ठीक है, तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। ईपीएस कंपनी का बहुत अच्छा आपको मिल रहा है, एटी वन रुपीज़ का ईपीएस है। इंडस्ट्री पी अगर आप देखोगे तो मैंने कहा था बीस के आसपास होना चाहिए, तो इसका बीस के आसपास यहाँ पे इंडस्ट्री पी आपको मिल रहा है। कंपनी का पी क्यों है? क्योंकि भाई मार्केट लीडर है, जायंट है, फंडामेंटली स्ट्रांग है, तो इतना जल्दी उसका पी नहीं गिरने वाला है। ठीक है, तो वो भी एक चीज़ आप याद रखिएगा, ऑलरेडी काफ़ी गिर चुका है इसका पी, तो यहाँ पे भी गिरने में थोड़ा समय लग सकता है, but twenty four is still good P, क्योंकि इंडस्ट्री पी बीस का है।
ठीक है। कंपनी रेगुलरली डिविडेंड बांट रहे हैं, कम है, ठीक है, अठारह सौ रुपए के कंपैरिजन में अगर छह रुपए का डिविडेंड तो बहुत ही कम है, पर ठीक है रेगुलरली डिविडेंड दे रहा है मतलब कंपनी जो है पैसा कमा रहा है, अपने लिए इतना काफी है। अभी आगे जाके कंपनी के थोड़े से और डीप में हम लोग फंडामेंटल्स देख लेते हैं। आ, अगर आप मनी कंट्रोल यूज करते हो तो एक रैंडमली आप फिगर देख सकते हो, सेवेंटी परसेंट लोग जो है वो ऑफर कर रहे हैं कि भाई आप बाय कर लो, सजेस्ट कर रहे हैं आपको। थर्टी परसेंट है जो लोग सेल के लिए पुश कर रहे हैं, बट मैं भी बाय के साइड से हूँ कि आप बाय करो। सेल अभी अगर आप कर देते हो तो कुछ फायदा होने वाला नहीं है। मैं अगर समझ लो मेरा 2900 पे बाय करके रखा हुआ है और अभी 1800 के रेंज पे मैं बेच रहा हूँ तो मेरा 10 शेयर है, तो आप एज्यूम कीजिए 10-12 शेयर में अगर मैं भी होल्ड करता हूँ तो मेरा लॉस क्या हो सकता है। तो वो मत कीजिएगा, होल्ड करके रखिएगा। अगर आपने बाय भी करके रखा है बड़ी प्राइस पे तो ठीक है, थोड़ा पैसा लॉक रहेगा आपका, बट ये रिटर्न आपको डेफिनेटली लाके दे देगा। नीचे चलते हैं, फंडामेंटल्स में हम लोग देखेंगे तो एनुअली देख रहे हैं हम लोग इसका फंडामेंटल, ठीक है। चलिए स्टैंड अलोन भी दे, स्टैंड अलोन में देख लेते हैं। यहाँ पे अगर आप देखोगे सेल्स पीछे से शुरू करेंगे तो पिछले पाँच साल का मैं आपको दिखा रहा हूँ, देखिए सेल्स में ग्रोथ हो रहा है, ठीक है, पाँच हज़ार से सात हज़ार से नौ हज़ार, तेरह हज़ार, सत्रह हज़ार, अच्छा खासा ग्रोथ हो रहा है। अदर इनकम ठीक है, कंपनी का अदर इनकम जो है वो कम हो रहा है, यहाँ पे 2019 में बढ़ते बढ़ते 2019 में कम हो गया। तो अदर इनकम पे इतना इंपॉर्टेंट नहीं देते क्योंकि कोर बिजनेस का जो है वो इंपॉर्टेंट है। तो टोटल इनकम सत्रह हज़ार हो जाता है। एक्सपेंसेस कंपनी के देखिए पाँच हज़ार है। इनकम के अगर आप कंपेयर करोगे तो मतलब इनकम तीन गुना है। अगर हम लोग एक्सपेंसेस की बात करेंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ता है अगर एक्सपेंसेस पाँच हज़ार करोड़ भी है तो, ठीक है। अर्निंग बिफोर टैक्स और इंटरेस्ट है इनका ग्यारह हज़ार रुपया। कंपनी में डेट है काफ़ी अच्छा सारा, तो पाँच हज़ार का तो छः हज़ार के आसपास का इंटरेस्ट निकलते जा रहा है और वो डेट का इंटरेस्ट रीपे कर रहे हैं। और मेरे मेरे को लगता है कंपनी अच्छा ग्रो कर रही है तो डेट का कोई फर्क नहीं पड़ता है। आने वाले समय में कंपनी जो है डेट क्लियर कर ही देगी, क्योंकि अगर आप रिलायंस के बारे में सोचोगे तो आज रिलायंस में बहुत कुछ ढाई लाख करोड़ का कुछ आसपास, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो उतना सारा डेट है, तो वो अभी कवर अप हो रहा है। रिलायंस उसको जियो को बेच बेच के बेच बेच के 2019 में जो है वो डेट फ्री कंपनी करने के पीछे लगा हुआ है। तो शायद कल जाके Bajaj Finance या बजाज फिनसर्व भी इसके बारे में सोच सकता है कि भाई डेट फ्री हम लोग भी करें। डेट फ्री करेंगे तो कंपनी का वैल्यूएशन बढ़ जाता है, कंपनी के आने वाले जो फ्यूचर इन्वेस्टर्स है वो इंटरेस्टेड ज़्यादा हो जाते हैं। यहाँ पे टैक्स की बात करेंगे तो टैक्स अगर आप देखोगे तो 2000 का टैक्स लगा हुआ है यहाँ पे, तो टैक्सेशन भी अच्छा खासा अमाउंट कंपनी का जा रहा है। पर उतना जाने के बाद भी अगर आप नेट प्रॉफिट का कंपैरिजन करोगे तो नेट प्रॉफिट जो है अच्छा खासा ग्रो कर रहा है, ठीक है, मतलब हेल्दी नेट प्रॉफिट कंपनी के पास है, इसलिए कंपनी डिविडेंड भी दे पा रहा है और शेयर का वैल्यू भी अच्छे खासे बढ़ रही है। तो ये रहा कंपनी का एक कंसोलिडेटेड रिव्यू कि फाइनेंशियली कंपनी किस तरह से बिहेव कर रहा है। अगर 2020 का क्वार्टरली यहाँ पे देखोगे आप तो देखिए यहाँ पे थोड़ा पुअर परफॉर्मेंस है।
रेवेन्यू में कुछ ज़्यादा ग्रोथ नहीं हुआ है भाई, उतना ही है, कुछ दो सौ करोड़ का कुछ ग्रोथ है। अदर इनकम तो भाई छोड़ ही दो, चार चार करोड़ के आसपास का अदर इनकम है। 6500 करोड़ का तो टोटल इनकम निकल के आ रहा है। एक्सपेंसेस अभी भी उतने ही है, मतलब डबल है, मतलब जो तीन गुना इनकम हुआ करता था वो दो गुना हो चुका है। इंटरेस्ट भी थोड़ा सा अभी इसके कंपैरिजन में कम ही आ रहा है, माफ़ कीजिएगा, इंटरेस्ट उतना ही है 2000 का जो चल रहा था। टैक्सेशन उतना ही है क्योंकि प्रॉफिट कम है इसलिए टैक्स कम लग गया और नेट प्रॉफिट भी कम है। अगर आप पिछले उन्नीस का अगर क्वार्टर देखोगे, पिछले चार क्वार्टर के कंपैरिजन में ये मार्च का जो क्वार्टर है इसमें का जो प्रॉफिट है वो कम होता हुआ दिख रहा है आपको, वो कम होता है यहाँ पे दिख रहा है क्योंकि अभी देखिए जैसे ही ये 2020 मेरे ख्याल से स्टार्ट हो चुका है उसमें से यार प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम आ रहे हैं हर, और अगर हम लोग देखेंगे तो लॉकडाउन को भी स्टार्ट होके काफ़ी पुराना टाइम हो चुका है अभी। तो यहाँ पे एक आपको पता चलता है कि भाई कंपनी बिजनेस नहीं कर पा रही है, कंपनी के ऊपर काफ़ी सारा डेट है और कंपनी को इंटरेस्ट भी पे करना है, कंपनी को टैक्सेस भी भरना है, लोगों के तरफ से भी कोई रिक्वायरमेंट नहीं आ रही है। तो यहाँ पे डेफिनेटली जो है बिजनेस कम हो रहा है, उसकी वजह से ये सब इफेक्ट हो रहा है। और बिजनेस क्यों कम हो रहा है? क्योंकि आपको पता है पेंडेमिक चल रहा है कोरोना का, इसकी वजह से भाई कोई रिक्वायरमेंट ही नहीं है लोन की मार्केट में, तो कहाँ से कंपनी बिजनेस करेगी। कंपनी का बिजनेस ही वही है, आपको पर्सनल लोन देना और आपको कंपनी मीडियम जो होता है एमएसएमई को लोन देना। ना एमएसएमई चालू है, ना पर्सनल लोन, ना लोग घर से बाहर निकल रहे हैं। तो इस कंडीशन में भाई कंपनी बिजनेस करे तो कैसे करे, ठीक है। तो ये है फंडामेंटली, बाकी सब ठीक है मेरे ख्याल से, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पे। कंपनी का बिजनेस लो है क्योंकि ये सब इश्यूज चल रहे हैं। और अगर आप अभी भी देखोगे तो तीन महीने का जो है मेरे ख्याल से मोरेटोरियम पीरियड यहाँ पे लगाया हुआ है आरबीआई की तरफ से। और मोरेटोरियम क्यों लगाया है, मोरेटोरियम से होगा क्या, क्योंकि आने वाले तीन महीने तक मेरे ख्याल से पिछले महीने को भी हम लोग अगर कंसिडर करें तो आप किसी से ईएमआई कलेक्ट नहीं कर सकते, क्योंकि ये मेन बिजनेस है भाई कंपनी का, ईएमआई ही कंपनी का मेन बिजनेस है, क्योंकि कंपनी जो है वो ज़ीरो ईएमआई लोन देते हैं, ठीक है, ज़ीरो परसेंट ईएमआई, मतलब जितना ले रहे हो उतना आपको रिटर्न करना है, ऐसा कुछ है कंपनी का स्कीम। तो अगर कुछ बिकेगा नहीं और जिन्होंने लोन लेके रखा हुआ है वो भी अपना लोन का ईएमआई नहीं भरेंगे तो कंपनी में पैसा कहाँ से आएगा। ये एक बहुत बड़ा कंसर्न है कंपनी की तरफ से, ठीक है। दूसरा आने वाला कंसर्न है कंपनी की तरफ से कि अगर ये लॉकडाउन खुल भी जाता है, अगर ये लॉकडाउन खुल भी जाता है तो लोग जो लाइफस्टाइल की चीज़ें खरीदते हैं, जहाँ पे Bajaj finance mostly unsecured loan देता है, तो ये लाइफस्टाइल जैसे आप लैपटॉप खरीदने जाओ, वॉशिंग मशीन खरीदो, टीवी खरीदो, ये सब चीज़ों के लिए जो Bajaj Finance है ये लोन देता है।
और मुझे नहीं लगता कि भाई अभी ये सब ठीक ठाक होने के बाद लोग पहले लाइफस्टाइल की चीज़ें खरीदने जाएंगे। लोग पहले अपनी जो बेसिक रिक्वायरमेंट है यहाँ की चीज़ें खरीदना पसंद करेंगे और यही ज़रूरत है। और कहीं ना कहीं पे इनका एमएसएमई का बिजनेस पे शायद थोड़ा इफेक्ट हो सकता है, क्योंकि अगर कंपनी स्टार्ट भी होती है तो डिपेंड करता है कौन से कौन से एरिया में, जैसे कि ग्रीन जोन रेड जोन कर दिया यहाँ पे, तो ये खुलने के बाद भी एक थोड़ा टाइम लग सकता है यहाँ पे सब रिकवर होने में। इसलिए मैं लॉन्ग टर्म बोल रहा था, क्योंकि लॉन्ग टर्म आगे चलते हुए होगा क्या, लोग वापस से खरीदना शुरू करेंगे। शायद पॉसिबिलिटी ये हो सकता है यहाँ पे कि जो लोग, जैसे कि कहा गया है कि एनालिसिस के एंड से कि लोग शायद लाइफस्टाइल की चीज़ें ना खरीदें, मतलब घर के बाहर वाली चीज़ें ना खरीदे लोग, बट घर के अंदर की चीज़ें शायद लोग खरीद सकते हैं। तो उनके लिए भी यहाँ पे कंपनी के लिए एक स्कोप है, तो वहाँ पे भी लोन की रिक्वायरमेंट लोगों को पक्का होगी। जैसे वॉशिंग मशीन घर के अंदर वाली चीज़ है तो शायद किसी घर ख़राब हो जाती है तो वो पक्का उसे खरीदेगा। वर्क फ्रॉम होम होने वाला है तो शायद लोग लैपटॉप्स खरीदेंगे, क्योंकि पीसी हर कोई अभी कंफर्टेबली उतना खरीद नहीं पाता, क्योंकि रखने के लिए जगह नहीं होती है, तो लैपटॉप शायद लोग खरीद लें। और रहा एमएसएमई का जो चीज़ है, एक जब कंपनी स्टार्ट हो जाएंगी, थोड़ा ग्रीन जोन बढ़ने लगेगा, तो कहीं ना कहीं पे जाके एक दो महीने बाद, छः महीने बाद या एक साल बाद उन्हीं कंपनी के जो फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट है वो भी बढ़ने लगेगी। तो कहीं ना कहीं पे ये जो बिजनेस का ग्रोथ है, मतलब ये जो 2020 हम लोग पकड़ के चल रहे हैं, इसको छोड़ के 2021 भी अगर हम लोग छोड़ देते हैं तो 2022 का से या 2021 के हाफ से कंपनी का जो है वो ग्रोथ या रिकवरी या बिजनेस हम लोग बोल सकते हैं वो स्टार्ट होने की पूरी की पूरी संभावना यहाँ पे मुझे लग रही है। और चलते हुए जैसे ही बिजनेस ग्रो करने लगेगा, कंपनी मार्केट लीडर है तो मार्केट लीडर को ग्रो करना कोई रोक नहीं सकता। इसलिए मैं हमेशा आपको सजेस्ट करता हूं कि भाई अगर बाय कर रहे हो, नए बायर हो, ज़्यादा रिस्क नहीं लेना चाहते हो, तो जो है हर एक इंडस्ट्री है यार अपने पास, हर एक इंडस्ट्री में मार्केट लीडर है और उसके हिसाब से हर एक मार्केट लीडर में अगर इन्वेस्ट करते हो अभी के टाइम पे, क्योंकि सब मार्केट लीडर डाउन है, अच्छे प्राइस पे मिल रहे हैं, तो होगा क्या, एक तो अच्छी कंपनी बाय करोगे, अच्छे रेट पे बाय करोगे और जो है रिस्क कम होगा और कैपिटल सेफ होगा। और बहुत इंपॉर्टेंट चीज जो इन्वेस्टमेंट है वो डाइवर्सिफाइड होगी, ठीक है। बहुत पांच चीजें जो हमेशा वॉरेन बफेट सर हमें बोलते हैं, हर कोई अच्छा इन्वेस्टर आपको बताएगा कि इन पांच चीज अगर आप कर रहे हो तो आप एक अच्छे इन्वेस्टर हो। तो यही पांच चीजें आप ध्यान में रखो, आपको डाइवर्सिफाइड रखना है, आपको अच्छे शेयर्स में इन्वेस्ट करना है, आपको लो प्राइस में इन्वेस्ट करना है, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी में इन्वेस्ट करना है, ग्रोइंग कंपनी में इन्वेस्ट करना है। तो ये सब करने के बाद होगा क्या, आप एक अच्छे इन्वेस्टर बन जाओगे और धीरे-धीरे सीखने का टाइम जो है वो आपको मिलेगा, कहीं पे लॉस नहीं होगा तो आपका कॉन्फिडेंस भी ऑटोमेटिकली बढ़ता जाएगा। तो फंडामेंटली ये चीज़ हमने देखी कि भाई ये सब चल रहा है फंडामेंटली यहाँ पे, तो स्ट्रांग है कंपनी, कंपनी का बिजनेस खराब हो चुका है क्योंकि मार्केट बंद है, रिक्वायरमेंट नहीं है, कंपनी के अंदर कोई गड़बड़ नहीं है, जो हमेशा हम देखना चाहते हैं।
होल्डिंग की भी बात करेंगे हम लोग तो होल्डिंग की तरफ भी अभी थोड़ा सा आगे चढ़ के देखते हैं होल्डिंग्स कंपनी की। देखिए होल्डिंग की भी बात करेंगे तो कुछ ज़्यादा फर्क नहीं है। प्रमोटर का होल्डिंग 56 था, 56 ही है, थोड़ा 10-12 पॉइंट इधर उधर है तो ठीक है, वो कोई बड़ी बात नहीं है। वो देखिए यहाँ पे 55 था तो यहाँ पे 58 हो गया, तो प्रमोटर ने होल्डिंग बढ़ा दिया था यहाँ पे, फिर थोड़ा कम कर दिया, फिर थोड़ा कम कर दिया, माफ़ कीजिएगा कम नहीं किया, ये बढ़ा हुआ है, ठीक है। 15 था तो ये 20 हो गया, तो ये बढ़ गया है, ठीक है। Twenty fifty eight point twenty six था, फिर यहाँ पे बेच दिया उन्होंने शायद फिफ्टी सिक्स पॉइंट फिफ्टीन हो गया, और यहाँ पे फिफ्टी सिक्स पॉइंट ट्वेंटी है, तो ये बढ़ा हुआ होल्डिंग, ये कम नहीं हुआ। सबसे इंपॉर्टेंट चीज होता है शेयर्स को गिरवी रखना, तो प्रमोटर ने कोई भी अपने शेयर्स गिरवी नहीं रखे, कोई प्लेज नहीं हुआ, तो ये हंड्रेड परसेंट परफेक्ट है। एफ I Is और एफ पी I का इन्वेस्टमेंट भी स्टेबल है यहाँ पे, इतने पेंडेमिक के चलते हुए इन्वेस्टमेंट यहाँ पे स्टेबल रखना बहुत बड़ी बात है, क्योंकि काफ़ी सारी कंपनीज में से एफ I I जो अपना पैसा निकाल के भाग चुके हैं, तो यहाँ पे इनका इन्वेस्टमेंट अभी भी स्टेबल है। डी I I का इन्वेस्टमेंट आप देख रहे हो रेगुलरली दो साल से बढ़ रहा है, तो ये भी एक प्लस पॉइंट है हमारे लिए। फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट का भी अगर आप देखोगे तो इन्वेस्टमेंट स्टेबल कहूँगा मैं इसको, 25 से 26 तो थोड़ा सा ग्रोथ पे स्टेबल कहूँगा। इंश्योरेंस कंपनी ने अपना इन्वेस्टमेंट बढ़ा दिया, यहाँ पे काफ़ी अच्छा मौका देके इन्होंने बढ़ा दिया। एमएफ ने अपना इन्वेस्टमेंट बढ़ा दिया है, डीआईएस ने अपना रिटेल इन्वेस्टर का भी इन्वेस्टमेंट कहीं ना कहीं पे स्टेबल है। यहाँ पे होता क्या है, हम लोग बड़े शेयर जब गिरने लगते हैं ना दोस्तों, तो हम लोग भाग लेते हैं। यहाँ पे यहाँ पे दो चीजें आप कर सकते हो, अगर आपके पास होल्डिंग पावर है आप होल्ड कर लो, ठीक है। दूसरी चीज, आप होल्ड नहीं कर पा रहे और आपको लगता है कि मार्केट गिरने वाला है अच्छा खासा, तो आप शेयर को बेचो। अगर 2900 पे मैंने खरीदा था, मेरे पास होल्डिंग पावर थी इसलिए मैं चुपचाप बैठा रहा, मैंने खरीदा नीचे चलते चलते। अगर वहां पे मुझे आइडिया आ जाता कि भाई मार्केट गिरने वाला है और मेरे पास होल्डिंग पावर नहीं थी या फिर मैं बाय नहीं कर सकता था, तो मैं वो शेयर 2900 पे बेच देता और नीचे आके मैं और 1800 में खरीद देता, तो बहुत ही अच्छा रेंज मेरा हुआ करता था। तो अगर आपको आइडिया आ जाती है कि भाई मार्केट बहुत धड़ाम से गिरने वाला है, तो आप अपना जो होल्डिंग है वो बेच के नीचे आके खरीद सकते हो। लेकिन यहाँ पे एक पॉइंट इस तरह से है दोस्तों के पॉसिबिलिटी है, पॉसिबिलिटी है कि ये जैसे अभी लेमन ट्री कर रहा है या आईआरसीटीसी कर रहा है इतने दिन से, कि अपर जो सर्किट होता है या लोअर सर्किट जो होता है, ये शेयर यहीं पर ट्रेड करता है। अगर यहीं पर ट्रेड करता रहेगा शेयर तो ना आप बाय कर सकोगे ना उसको सेल कर सकोगे। तो ये दो चीज़ें आप अच्छी तरह से सीख लो कि अपर सर्किट में आप बाय नहीं कर सकते। अगर गलती से शेयर ऊपर बेच दिया और नीचे खरीद नहीं पाए तो ये पछतावा होगा आपको, ठीक है। तो इससे बेटर मेरा सजेशन ये रहेगा कि ऊपर वाला होल्डिंग रखो, क्योंकि वैसे भी अभी 2900 के अगर मेरा होल्डिंग पकड़ के चले तो वैसे भी डेढ़ हज़ार पर शेयर में कमाने ही वाला था। तो अभी मैंने अपना एवरेज करते करते जो है काफ़ी अच्छा लेवल पे मैं आ गया हूँ, तो प्रॉफिट मेरा जो है बढ़ता जा रहा है, क्योंकि नंबर ऑफ शेयर्स भी बढ़ रहे हैं और मेरा रेंज भी कम हो रहा है, ठीक है। तो ये था एक नॉर्मली उसका होल्डिंग पैटर्न, जो कि काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिखा रहा है, काफ़ी अच्छा होल्डिंग है। एक तो लोगों ने होल्डिंग बढ़ाई है या तो लोगों ने होल्डिंग स्टेबल रखी है, ठीक है, इस बात को समझिएगा।
अब चलते हैं चार्ट एनालिसिस पे। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पे चार्ट एनालिसिस का। ये मैं मेरे इन्वेस्टिंग वाले से दिखाऊंगा मैं आपको। तो इन्वेस्टिंग पे चलते हैं हम लोग। थोड़ी थोड़ा लोड हो रहा है, इसको बड़ा कर लेते हैं इसको। अभी भी ये लोड हो रहा है। ओके, यहाँ से उसको थोड़ा बड़ा कर लेते हैं और यहाँ पे Bajaj Finance को ढूंढ के बजाज और Bajaj Finance, ये रहा Bajaj Finance का शेयर। अगर आप देखो कि Bajaj Finance के शेयर को ना, यहाँ पे मैं एक दो चीज़ें और आपको लगा के दिखाता हूँ। इसको तो पहले यहाँ पे कर लेते हैं, ये थोड़ा बेटर पड़ता है समझाने में, ठीक है। और यहाँ पे एम एस सी डी भी कर लेते हैं एक, क्योंकि ये मेरा पसंदीदा इंडिकेटर है, ठीक है। इसका एक मिनट में ना थोड़ा कलर चेंज कर देता हूँ ताकि समझ सको आप लोग, और इसका लाइन भी थोड़ा बड़ा कर लेते हैं हम लोग यहाँ पे, तो क्या है समझ में आवे अपने को, है ना। इम्पोर्टेंट ये है कि आपको चीज़ें समझनी चाहिए, ठीक है। अगर आप देखोगे पिछले कुछ दिनों से Bajaj Finance का जो रेंज है ना, ये बहुत बड़ा है, इसका हाई बहुत बड़ा था, तो वहाँ तक तो हम लोग नहीं जाएंगे, हम लोग यहीं से बात कर लेंगे, ये मई वाला मंथ पकड़ के, ठीक है। थोड़ा सा पीछे चले जाते हैं, तो ये था इसका हाई, समझो ये पकड़ लेते हैं हम लोग। अभी ये कंपैरिजन कर रहे हैं तो यही हाई पकड़ लेते हैं, ठीक है। ये हाई पकड़ेंगे तो ये बन जाता है अपना पॉसिबल, यहाँ तक लो हो जाता है, ठीक है। तो 1700 की तरफ ये लो था, ये अभी तक का बहुत डेंजर वाला लो है ये। मतलब यहाँ पे यार मेरे को भी डर लगने लगा था कि यार ये और गिरेगा तो अपने तो लग जाएंगे खड़े खड़े, ठीक है। तो ये चीज़ है, अगर आप देखना चाहते हो तो देखिए एम एस सी डी में, माफ़ कीजिएगा, एम एस सी डी में भी आप देखोगे तो ये कहीं ना कहीं थोड़ा सा ग्रीन टेक ओवर कर रहा है, नीचे है ग्रीन टेक ओवर कर रहा है, मतलब ये शेयर कहीं ना कहीं पे बुलिश की तरफ जाने की कोशिश कर रहा है। अगर आप यहाँ पे भी देखोगे शेयर अच्छा खासा बुलिश है, शेयर का वॉल्यूम भी बहुत अच्छा है यहाँ पे। अगर ग्रीन में देखोगे, ये ग्रीन में वाले वॉल्यूम्स है और रेड वाले जब नीचे आने वाले जो होते हैं वो वॉल्यूम्स है। तो यहाँ पे जब भी शेयर नीचे नीचे, ये बात आपको एक सीक्रेट में यहाँ पे शेयर कर देता हूँ, ये लाइन जब भी, भी इसके ऊपर रहेगी ना, इसके ऊपर ये सेंटर लाइन है और यहाँ पे लाइन क्रॉस करेगी, रेड जब भी, भी टेक ओवर करेगा तो शेयर को आपको बेचना है, ठीक है। आप देखोगे यहाँ पे अगर रेड ने क्रॉस ओवर किया हुआ है तो देखिए शेयर नीचे आ रहा है, यहाँ पे शेयर ने ग्रीन ने टेक ओवर कर लिया, शेयर ऊपर गया, ठीक है, तो अभी भी यहाँ पे वही चल रहा है कि ग्रीन टेक ओवर कर रहा है, लेकिन यहाँ के ऊपर नहीं गया। जब भी तक यहाँ से ऊपर नहीं जाता है ना शेयर, आपको चुप बैठना है। जब भी यहाँ से ग्रीन को पास ओवर करके शेयर जा रहा है, मतलब शेयर अभी भी कहीं ना कहीं पे बुलिश मोड पे था, बाद में थोड़ा सा नीचे आ गया, देखिए यहाँ पे भी नीचे आ गया, फिर अभी ऊपर जा रहे थे, शेयर अभी भी ऊपर जा रहा है। तो सजेशन ये रहेगा यहाँ पे बाय कर लेना था आपको शेयर और होल्ड कर लेना है। जब भी ये सीन आपको नहीं दिखता है आपको चुपचाप बैठ जाना है। ये यहाँ से ऊपर जाएगा और जब भी ऊपर जाके ये साइन बनाएगा तो ये शेयर नीचे आने वाला है। ये बेसिक है, इसके ऊपर और आप आर एस आई भी लगा सकते हो। मैं आर एस आई भी एक दिखा देता हूँ आपको लगा के यहाँ पे ना, ये भी एक बढ़िया चीज़ है। ये एक्चुअली मुझे सूझा अभी तो मैंने सोचा आपको बता दूँ मैं ये चीज़। आर एस आई भी देखोगे ना, स्ट्रेंथ इंडेक्स जो है, देखो ये भी अच्छा खासा लेवल पे है, 41 पे है। यहाँ पे एक सेकेंड इसका मैं आइडिया ले लेता हूँ आपको। ये सेवेंटी थर्टी है बेसिकली ना, आपको सिक्सटी ट्वेंटी अगर आप सेट कर लोगे ना, सिक्सटी ट्वेंटी का मार्जिन, तो कहा जाता है कि भाई ये सही मार्जिन होता है, ताकि आपको एक प्रॉपर, देखिए यहाँ पे ओवर प्राइस शेयर है, अभी शेयर जो है रेंज में है, अच्छी खासी ट्रेड कर रहा है, ठीक है, 41 के रेंज पे अभी शेयर ट्रेड कर रहा है, मतलब पकड़ के चलो आप मिड में, एग्जैक्ट मिड में अभी ट्रेड कर रहे हो, ठीक है। तो ये एक अच्छा खासा पॉइंट हो सकता है शेयर को बाय करने के लिए। 1700 तो बहुत ही अच्छा पॉइंट था, मगर यहाँ पे एक चीज अगर आप देखोगे ना दोस्तों, जैसे हम रेसिस्टेंस की बात करते हैं वैसे सपोर्ट की भी हमें बात करनी चाहिए हमेशा, ठीक है। ये रेसिस्टेंस लेवल निकल के आ रहा था, उसके बाद में ये निकल के आ रहा है रेसिस्टेंस लेवल, उसके बाद में अभी यहाँ पे कोई रेसिस्टेंस अगर पकड़ेंगे तो ये ये रेसिस्टेंस लेवल पकड़ के चलते हैं। तो यहाँ पे कोई एग्जैक्ट ऐसा रेसिस्टेंस लेवल हमें दिखाई नहीं दे रहा है, बट यहाँ पे अगर आप देखोगे तो अभी पूरी तरह से जो है सपोर्ट लेवल, सब सपोर्ट लेवल टूट चुके हैं। यहाँ पे 1700 के ऊपर पे लेवल अभी शेयर ट्रेड कर रहा है, तो यहाँ पे एक पॉसिबिलिटी है कि शेयर शायद यहाँ से नीचे भी जा सकता है, तो वो एक चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। अगर शेयर ऊपर की ओर ट्रेड करे तो शेयर का ऊपर जाने का कोई लिमिट नहीं है, क्योंकि शेयर बहुत ही नीचे ट्रेड कर रहा है अभी। तो यहाँ पे मैं सजेस्ट करूंगा आप बाय जरूर कीजिएगा, लेकिन एसआईपी मोड में मैं यहाँ पे सजेस्ट कर रहा हूँ कि अमाउंट हैवी है, शेयर थोड़ा अभी सपोर्ट लेवल ढूंढ रहा है शेयर, तो इन्वेस्टमेंट अगर आप एसआईपी मोड में अभी से भी कर लेते हो 1900 के बीच में, तो 1800, 1700, 1600 कहीं पे भी शेयर अगर गिर रहा है, क्योंकि मेरे हिसाब से शेयर 1700 के नीचे नहीं जाना चाहिए, ठीक है, 1700 के नीचे। बट पॉसिबिलिटी है, मार्केट खराब है, एक महीने का लॉकडाउन और बढ़ चुका है, तो बोल कुछ नहीं सकते हैं। मोरेटोरियम पीरियड लगा हुआ है कंपनी के ऊपर, आने वाले कुछ समय में कंपनी को बिजनेस भी शायद ना हो पाए, तो ये समझ के चलिए इस पॉइंट को। तो एसआईपी जरूर कीजिएगा, एसआईपी मोड मैं बिल्कुल सजेस्ट करता हूँ। यहाँ पे मार्केट लीडर है तो कंपनी डेफिनेटली स्टार्ट होने के बाद फटाफट गियर अप करने वाली है, तो वहाँ पे कोई टेंशन नहीं रहेगा आपको। तो इन चीज़ों को आप समझिएगा और आगे चल के देख लेते हैं कुछ और चीज़ें। तो हमेशा हम लोग देखते हैं वो है शॉर्ट एनालिसिस। शॉर्ट में करेंगे इस बार क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा ऑलरेडी हो चुका है।
स्ट्रेंथ देखिए, प्रमोटर शेयर होल्डिंग बढ़ा चुके हैं, वो हमने देखा कि 15 पॉइंट था जो 20 पॉइंट हो गया। कंपनी जीरो प्लेज है, किसी भी शेयर को गिरवी नहीं रखा हुआ, यह बहुत बड़ा प्लस पॉइंट होता है कंपनी का। रेवेन्यू कंपनी का क्वार्टर बाय क्वार्टर बढ़ रहा था, अभी ठीक है, अभी पेंडेमिक चल रहा है तो उसकी वजह से रेवेन्यू में थोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है, ये आ, उतना टेंशन वाला पॉइंट नहीं है कि कंपनी में गड़बड़ नहीं है, गड़बड़ जो है एनवायरनमेंट में है, ठीक है। वीकनेस में अगर आप देखोगे कंपनी का, तो कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है जो अभी सीजन में चल रहा है वो डिक्लाइन हो रहा है, और वो होना ही है क्योंकि कंपनी का बिजनेस नहीं हो रहा है। कंपनी विद हाई डेट, देखिए बड़ी कंपनीज का जनरली डेट होता ही है, रिलायंस का भी बहुत बड़ा डेट है, इसका भी डेट होगा, एल एन टी का भी डेट होगा, डेट सबका होगा, डिपेंड करता है आप कि कंपनी परफॉर्म कैसे कर रही है। अगर कंपनी इंटरेस्ट प्रॉपरली पे कर रही है और इंटरेस्ट पे करके टैक्स पे करके कंपनी डिविडेंड भी पे कर रही है तो मतलब कंपनी कमा रही है, ठीक है, इस चीज को याद रखिएगा। डिक्लाइनिंग ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन, अभी कंपनी के ऑपरेशन में जो पैसा लगता है वो कंपनी के पास कम हो रहा है, क्योंकि सॉरी आने वाला पैसा का पूरा रास्ता ही बंद है कंपनी के पास। 52 लो वीक जो है 1700 के आसपास शेयर ट्रेड कर रहा है, तो 52 वीक जो है वो लो होने वाला है कंपनी का। यहाँ पे कुछ अपॉर्चुनिटीज आपको निकल के आ रही है। देखिए percentage compare to previous volume जो होता है, मतलब लो लोग जो खरीदते हैं ना उसका एक परसेंटेज डिलीवरी निकल के आता है। आज लास्ट फ्राइडे को जो लोग खरीदे, जो जिनका डिलीवरी हुआ उनके अकाउंट में, डीमैट अकाउंट में, उसका परसेंटेज निकल के आता है, तो वो परसेंटेज दिन ब दिन बढ़ रहा है, मतलब लोग उसे खरीद रहे हैं अभी। और जब लोग खरीदेंगे तो मतलब लोग इंटरेस्टेड है, मतलब शेयर को उन्हें लगता है कि शेयर प्रॉफिट कमाएगा। हर एक ब्रोकर ने अपना अपना जो टारगेट प्राइस है वो अपग्रेड कर दिया, किसी ने 3700 दे दिया, किसी ने 3900 दे दिया, किसी ने शायद में भी 4000 के ऊपर भी कुछ लोग अभी आने वाले टाइम में बढ़ा सकते हैं इसका टारगेट। क्यों बढ़ा रहे हैं? दो रीजन से है, क्योंकि एक तो जो अपना फाइनेंस मिनिस्टर है उन्होंने कुछ पैकेज इन्फ्यूज करने की यहाँ पे बात करके रखी हुई है। अगर वो पैकेज यहाँ पे इन्फ्यूज हो जाता है एनबीएफसी में तो इनको जो है ऑपरेटिंग प्रॉफिट मिल जाएगा, तो कंपनी जो गियर अप करना स्टार्ट कर सकती है। थ्रेट कंपनीज में ऐसे है दोस्तों के माफ़ कीजिएगा, यहाँ पे थ्रेट्स थोड़े से मैनिपुलेटेड हो गए हैं, तो इनको हम लोग इग्नोर करेंगे पूरी तरह से। यहाँ पे मैं थ्रेट्स के लिए आपको साइट पे ही लेके चलता हूँ। तो थ्रेट्स यहाँ पे है, मैंने गलती से वहाँ पे कुछ शायद अपडेट नहीं किया था, तो थ्रेट यहाँ पे हम लोग देखेंगे, यहाँ पे थ्रेट्स आते हैं। तो थ्रेट्स के बारे में मैं आपको बताऊंगा, एक सेकेंड। हाँ, तीन थ्रेट्स है देखिए यहाँ पे।
देखिए एक तो आ, कुछ ब्रोकर हैं उन्होंने रेको या टारगेट प्राइस को यहाँ पे कम करने की कोशिश की हुई है, क्योंकि जो पैकेज डिक्लेयर हुआ था शायद वो मिला नहीं है अभी तक, तो इनको थोड़ा जल्दबाजी है, मार्केट गिर रहा है तो कहीं ना कहीं पे ये भी सोच रहे हैं कि भाई पॉसिबिलिटी हो सकता है। R S I indicating weakness, देखिए यहाँ पे इससे मैं थोड़ा आ, क्या बोलते हैं ना, एक सहमत नहीं हूँ, क्योंकि सिक्सटी ट्वेंटी के रेंज में अगर फोर्टी का प्राइस बता रहा है तो वो वीकनेस नहीं हो सकता, वो हम लोग कहेंगे कि डिफ़ॉल्ट है, स्टेबल है या न्यूट्रल है। और प्रोविजंस बढ़ रहे हैं, प्रोविजंस बिल्कुल बढ़ेंगे कंपनी के ये टाइम पे, क्योंकि कुछ प्रॉफिट वॉफिट हो नहीं रहा है कंपनी को, तो यार कंपनी का डेफिनेटली जो है वो प्रोविजंस बढ़ेगा। आने वाले कुछ लोन्स है वो शायद एनपीएस में भी कन्वर्ट हो सकते हैं कंपनीज के, ये एक थोड़ा वीक पॉइंट यहाँ पे हो सकता है, क्योंकि कंपनी फंडामेंटली स्ट्रांग है, कंपनी का बिजनेस स्ट्रांग है, कंपनी ने लोन भी दे के रखा हुआ है, लेकिन भाई लोगों के पास पैसा नहीं है। शायद इस बार नौकरियाँ काफ़ी सारे लोगों की जा सकती हैं, काफ़ी सारे बिजनेस बंद हो सकते हैं, तो जो रोलिंग होने वाला है वो नहीं होगा, तो लोग जो है ई एम आईज कहाँ से भरेंगे, कंपनीज ई एम आईज कहाँ से भरेंगी। तो यहाँ पे कुछ ना कुछ पैसा जो है वो ई एम आई का जो है वो एन पी एस में कन्वर्ट होने की पूरी की पूरी संभावना यहाँ पे है। इस पॉइंट को लेके जो है यहाँ पे कुछ कंपनीज ने उनको डाउनग्रेड करने की मतलब एक सोच रखी है कि भाई इनको डाउनग्रेड कर सकते हैं या उनके लिए थ्रेट हो सकता है। वीडियो काफ़ी बड़ा हो चुका है, कोशिश मैंने पूरी की है कि आपको पूरी तरह से समझा पाऊँ कि सिनेरियो क्या है, कंपनी किस तरह से है और इसको खरा सोना मैं क्यों बोल रहा हूँ। ठीक है, वीडियो को पूरा देखिएगा, समझिएगा, समझ में नहीं आ रहा है कमेंट में ज़रूर बात कीजिएगा, पूरी कोशिश करूंगा अगर मुझसे कुछ मिस हो गया तो वो कवर अप करने की। ठीक है, ये ओपिनियन था दोस्तों मेरा, आप मेरे ओपिनियन से डिफर ओपिनियन रख सकते हो और बाय करने का डिसीजन या सेल करने का जो भी डिसीजन है वो आप अपने जो एनालाइजर होते हैं, जो आपके कंसल्टेंट होते हैं, उनसे बात करके लीजिएगा। वो शायद वो उनका ओपिनियन और हमारा ओपिनियन मिल सके या डिफर कर सके। डिसीजन आपको लेना है, हम सिर्फ आपको बताते हैं कि भाई हमारा स्टडी क्या है और हमारा ओपिनियन क्या है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। शेयर से क्या होता है, नेटवर्क बनता है, नेटवर्क बनने से फैमिली बड़ा बन जाता है। आपकी बात हमेशा सर आंखों पर है दोस्तों। Thank you very much.